तो दोस्तों बहुत सारे लोग snapchat Se Photo उठाते हैं, लेकिन उनका जो फ़ोटो है वो डायरेक्ट गैलरी पे नहीं आता है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पे मैं आपको बहुत ही आसान तरीका बताऊंगा जिससे आप snapchat से जो फ़ोटो उठाते हो उसको अपने डायरेक्ट मोबाइल गैलरी पे कैसे ला सकते हो। तो दोस्तों बहुत ही आसान सा प्रोसेस है, तो इस वीडियो को आप कंप्लीट देखने के बाद आपका जो ये डाउट है वो पूरा का पूरा ख़त्म हो जाएगा। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा भी नाम जान लेते हैं। मेरा नाम है फारूक और आप देख रहे हो मेरा चैनल technical real. दोस्तों चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर लेना और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना ताकि मेरे इसी तरह का जो हेल्पफुल वीडियो है आप लोगों को सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पे snapchat को ओपन कर लेना है। Snapchat को दोस्तों ओपन कर लेने के बाद आपका जो snapchat है कुछ इस तरीके का जो है इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पे देख सकते हो एक ऑप्शन मिलता है, आपको इस पे क्लिक कर लेना है। दोस्तों जैसे ही क्लिक करोगे आपका यहाँ पे फिल्टर ऑटोमेटिक यहाँ पे लग जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो जितना आप यहाँ पे स्लाइड करोगे आपका जो फिल्टर है उतना आपका यहाँ पे चेंज होते जाएगा। तो, तो ये वाला जो फिल्टर है, तो दोस्तों सपोज मुझे ये फिल्टर पसंद आया है, इस पे मैं फ़ोटो उठा के गैलरी पे सेव करूँगा। तो यहाँ पे मैं फ़ोटो उठा दिया। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो मैं जब फ़ोटो उठा दिया तो यहाँ पे मुझे लोकेशन मांग रहा है, तो मैं यहाँ पे नहीं दूंगा तो भी चलेगा। तो यहाँ पे जैसे ही इस फोटो को मैं यहाँ पे अपने गैलरी पे सेव करूँगा, यहाँ पे नीचे आप देख सकते हो तो यहाँ पे सेव करके एक ऑप्शन है, तो इस पे मैं क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो मेरा जो ये फ़ोटो है सेव हो चुका है। तो अब चलते हैं अपने मोबाइल गैलरी पे, देखते हैं यहाँ पे सेव हुआ है या नहीं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो इस पे मेरा कोई भी फ़ोटो यहाँ पे सेव नहीं हुआ है, तो ये आप देख सकते हो। तो अब बात करते हैं दोस्तों हमारा जो ये फ़ोटो है snapchat से लिया हुआ वो क्यों सेव नहीं हुआ। तो फिर से मैं snapchat को ओपन कर लेता हूँ। ओपन कर लेने के बाद दोस्तों बैक कर लेता हूँ और आपको अपने मोबाइल गैलरी पे कैसे आप ये फ़ोटो ले सकते हो वो उसका पूरा तरीका बताऊंगा। तो सिंपली आपको बैक कर लेना है। बैक कर लेने के बाद दोस्तों आपको क्या कर लेना है ना, पूरा बैक कर लेना है। यहाँ पे आप लेफ्ट साइड पे देख सकते हो, तो इस पे आपको क्लिक कर लेना है। तो जैसे ही क्लिक करोगे सिंपली आप यहाँ पे नीचे देख सकते हो आपका यहाँ पे ये फोटो आ चुका है। तो दोस्तों ये क्या होता है ना, इसके खुद के गैलरी पे आपका जो फोटो होता है उसको सेव कर देता है। Then आपको क्या कर लेना है दोस्तों, क्लिक कर लेने के बाद आपके पास कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को है मिल जाएगा। तो आपको सिंपली इस पर क्या कर लेना है ना, प्रेस करके रख देना है। प्रेस करके आप जब रख दोगे आपके नीचे कुछ ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। सिंपली ये जो फोटो पे टिक है इसको आपको एक्सपोर्ट कर लेना है। जैसे ही आप एक्सपोर्ट करोगे दोस्तों आपको सिंपली यहाँ पे डाउनलोड करके ऑप्शन दिख जाता है, तो आपको यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक कर लेना है। एक्सपोर्टिंग snapchat करके आपको दिख जाएगा, your snap watch exported करके दिख जाएगा। Then आपको सिंपली होम पे आके अपना मैं गैलरी ऑन करता हूँ, तो यहाँ पे आप देख सकते हो वो जो फोटो है बहुत ही आसान तरीके से यहाँ पे मेरा सेव हो चुका है। तो यहाँ पे मैं ओपन करके दिखा देता हूँ। तो ये जो मेरा फोटो है गैलरी पे आ चुका है। तो दोस्तों इस तरीके से आप snapchat खींचे हुए फोटो को गैलरी पे डाउनलोड कर सकते हो, सेव कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए टाटा बाय बाय और अपना ख्याल रखिएगा। Thank you.